नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 14 मई 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को जो है लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज शाम की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो पहली न्यूज़ है आज शाम की कि हिमाचल के लाखों किसानों के लिए किसान सम्मान निधि की किस्त जारी। तो हिमाचल प्रदेश के किसानों के लिए ये बहुत ही बड़ी जो है खुशखबरी की बात है कि हिमाचल प्रदेश में लाखों किसानों के लिए जो है किसान सम्मान निधि के तहत जो है दो दो हज़ार रुपये की आर्थिक मदद जो है जारी की गई है। प्रदेश में किसानों के खाते में जो है दो दो हज़ार रुपये आ गए। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने इसके लिए जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो है स्वागत किया है। मुख्यमंत्री ने शुक्रवार को कहा कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की आठवीं किस्त जारी की है। इसके बाद जो है मुख्यमंत्री ने राज्य में इस योजना के तहत प्रगति की समीक्षा करते हुए कहा कि यह योजना 24 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से शुरू की गई थी, जिसके तहत आय सहयोग के तौर पर छोटे तथा सीमांत किसानों को छः हज़ार रुपये प्रतिवर्ष की राशि दो हज़ार रुपये के तीन बराबर किस्तों में दी जा रही है। कहा कि प्रदेश में कृषि क्षेत्र कुल राज्य सकल घरेलू उत्पाद में लगभग तेरह दशमलव बासठ प्रतिशत का योगदान देता है। राज्य में लगभग नौ दशमलव सतानवे लाख कृषक परिवार हैं, जिनमें उनानवे प्रतिशत छोटे और सीमांत किसान हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को जो है नई दिल्ली से वर्चुअल माध्यम से जो है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत जो है न्यूनतम आर्थिकी का लाभ, आर्थिक लाभ की जो है आठवीं किस्त जारी की। मानवता शर्मसार, कोरोना संक्रमित महिला को किसी ने नहीं दिया कंधा, बेटे ने अकेले कंधे पर उठाकर पहुंचाया शमशान घाट। तो हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले के रानीताल में मानवता को शर्मसार करने वाला मामला जो है सामने आया है। कोरोना संक्रमित महिला की मौत के बाद जो है उसे कंधा देने के लिए जो है कोई भी आगे नहीं आया। हिम्मत जुटाकर मां के शव को बेटे ने अकेले कंधे पर उठाकर जो है शमशान घाट पहुंचाया और अंतिम संस्कार की रस्में पूरी की। कोरोना संक्रमित महिला भंगवार पंचायत की पूर्व प्रधान भी रह चुकी थी। अगली न्यूज़ आपकी कि मार्कशीट पर नहीं लिखा जाएगा प्रमोट विद्यार्थियों को मिलेंगे अंक। तो दसवीं कक्षा से प्रमोट किए गए विद्यार्थियों की मार्कशीट पर बोर्ड प्रमोट नहीं लिखेगा और ना ही ग्रेडिंग करेगा। मार्कशीट में विद्यार्थियों को अंक दिए जाएंगे या अंक कितने होंगे इसका फैसला अभी नहीं लिया गया है। स्कूल शिक्षा बोर्ड इस बारे में शिक्षाविदों से राय ले रहा है।
अगली न्यूज़ आपकी कि भारी भरकम बिजली बिल से बचना है तो खुद रीडिंग लेकर तय करें बिल, बोर्ड ने शुरू की सुविधा। तो एक साथ आने वाले दो से तीन माह के बिजली बिल के बोझ से बचा जा सकता है। अगर आप चाहते हैं कि एकाएक वित्तीय बोझ न पड़े तो इसके लिए आज ही सजग होकर आप खुद मीटर रीडिंग लेकर बिजली बिल तय कर सकते हैं। उपभोक्ताओं की सहूलियत के लिए बिजली बोर्ड ने ट्रस्ट आधारित बिलिंग की शुरुआत की। इसमें लोगों, लोग जो है स्वयं अपना बिल तैयार कर सकते हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि पे, पेम्पा सेरिंग बने निर्वासित तिब्बत सरकार के नए प्रधानमंत्री। तो पेम्पा सेरिंग जो है को निर्वासित निर्वासित तिब्बत सरकार का नया प्रधानमंत्री चुना गया है। पेम्पा सेरिंग ने प्रतिद्वंदी केलसंग दोर्जे से पाँच हज़ार चार सौ सतारह वोट से जीत दर्ज की। पेम्पा सेरिंग निर्वासित तिब्बत संसद से स्पीकर भी रह चुके हैं। स्कूल खुलने पर दिया जाएगा परीक्षा से वंचित रहे विद्यार्थियों को मौका। तो हिमाचल प्रदेश भर में जो है आठवीं से बारहवीं तक के जो विद्यार्थी अपनी प्री बोर्ड परीक्षाएँ, सेकंड टर्म एग्ज़ाम या अन्य हाउस टेस्ट कोरोना वायरस और किसी वजह के चलते नहीं दे पाए हैं, उनकी परीक्षाएँ हालात सामान्य होने पर जो है स्कूल खुलने के बाद ली जाएँगी या परीक्षाएँ स्कूल स्तर पर ली जाएँगी। प्रदेश भर में कई ऐसे विद्यार्थी हैं जो स्कूलों में चल रही परीक्षाओं के समय कोरोना पॉजिटिव थे या कहीं ऐसे हालातों में फंसे थे कि परीक्षा नहीं दे पाए, ऐसे विद्यार्थियों की परीक्षा अब स्कूल स्तर पर ली जाएँगी। अगली न्यूज़ आपकी कि कारोबारियों को वर्किंग कैपिटल की आर्थिक सहायता दे सरकार, सीएम को पत्र लिखकर उठाई मांग। तो पर्यटन से जुड़े कारोबारियों की वर्किंग कैपिटल खत्म होने से चिंताएँ बढ़ गई हैं। Tourism industry stake holder association ने मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को पत्र लिखकर पर्यटन कारोबारियों को वर्किंग कैपिटल के आर की जो है आर्थिक मदद देने की मांग की है। एसोसिएशन ने कहा कि सरकार से आर्थिक मदद नहीं मिलने से कारोबारियों का वर्किंग कैपिटल शून्य हो गया है। अगली न्यूज़ आपकी कि नया संकट, बाजार नहीं मिल रहे ऑक्सीजन रेगुलेटर। तो दवाइयों और बेड के संकट के बाद एक और चिंता ने सरकार को परेशान कर दिया है। प्रदेश में कोरोना के मामले अब रोजाना तेज रफ्तार से बढ़ रहे हैं। वर्तमान में प्रदेश में ऑक्सीजन सिलेंडर तो पर्याप्त मात्रा में है, लेकिन उनको चलाने वाले रेगुलेटर की भारी किल्लत हो रही है, हो गई है। रेगुलेटर उपकरण ऑक्सीजन सिलेंडर के सिरे पर लगता है। इसी रेगुलेटर के जरिए जो है पाइप से होकर ऑक्सीजन मरीज के मुँह तक पहुंचाई जाती है। अब बिना रेगुलेटर जो है ऑक्सीजन सिलेंडर बेकार ही साबित होंगे। अगली न्यूज़ आपकी कि हिमाचल कैबिनेट बैठक कोरोना कर्फ्यू को बढ़ाने पर हो सकता है फैसला। तो जयराम मंत्रिमंडल की 15 मई को होटल पीटरहॉफ में जो है होने वाली अहम बैठक में प्रदेश में लागू कोरोना कर्फ्यू और बढ़ाने को लेकर मंथन हो सकता है। सूत्रों का कहना है कि प्रदेश में वर्तमान में कर्फ्यू लागू होने के बाद भी अभी तक जो है कोरोना वायरस से संक्रमितों और मौतों की संख्या में कमी नहीं आई है। ऐसे में इस बात की पूरी संभावना है कि कर्फ्यू को और बढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा कर्फ्यू की बंदिशों को भी और बढ़ाने की संभावना है। ऐसा इसलिए है क्योंकि अभी तक कर्फ्यू लागू होने के बाद भी लोग जो है, लोगों की बाज़ारों में आवाजाही कम नहीं हो रही है। विशेषज्ञ व अधिकारियों का मानना है कि ज़रूरी चीज़ों के लिए ही लोगों को बाज़ार निकलकर सामान खरीदने के लिए छूट दी जा रही है, लेकिन लोग इस दौरान भी बिना काम के बाहर निकल रहे हैं। इससे लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण का खतरा बढ़ा है। अगली न्यूज़ आपकी कि हिमाचल में मास्क नहीं पहनने वाले के जो है सैंतीस सौ चलान सबसे ज़्यादा कांगड़ा ज़िले में तोड़े नियम। तो हिमाचल प्रदेश में कोरोना के बढ़ते मामलों के मद्देनज़र जारी दिशा निर्देशों का पालन सुनिश्चित करने को लेकर शुरू किए गए अभियान के तहत गत हफ़्ते में मास्क नहीं पहनने वालों के लगभग सैंतीस सौ चलान काटे गए हैं। एक सरकारी प्रवक्ता ने बताया कि गत सात से तेरह मई तक चले इस अभियान के दौरान लगभग चौबीस दशमलव ग्यारह लाख रुपए का जुर्माना वसूला गया है। सबसे ज़्यादा सात सौ अठासठ चलान जो है कांगड़ा ज़िले में किए गए हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि पांवटा साहिब के धूला कुआँ में साठ मजदूर कोरोना पॉजिटिव, निजी कंपनी के खिलाफ कार्रवाई करेगा प्रशासन। तो पांवटा साहिब के धौला कुआँ में मिनरल वाटर बनाने वाली एक निजी कंपनी में काम कर रहे साठ मजदूरों के पॉजिटिव आने के बाद प्रशासन हरकत में आया व कंपनी के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। अगली न्यूज़ आपकी कि जोगिंदर नगर के सिम्स में सामूहिक धाम पर ठोका पाँच हज़ार जुर्माना, अब तक एक सौ बासठ चलान काटे। तो पुलिस ने आज सामूहिक धाम परोसने पर जो है उपमंडल जोगिंदर नगर की ग्राम पंचायत सिम्स निवासी को पुलिस एवं डीएम एक्ट के तहत पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया गया है। धाम के आयोजन की बड़ोल पुलिस को सूचना मिलते ही बड़ोल चौकी प्रभारी मुंशी राम अपने दल बदल के साथ मौके पर पहुँचा व कानूनी कार्रवाई करते हुए जुर्माना किया। अगली न्यूज़ आपकी कि सड़क दुर्घटना में व्यक्ति, एक व्यक्ति की मौत। तो अम्ब ऊना हाईवे पर पड़ते दियाड़ा में हुई सड़क दुर्घटना में एक व्यक्ति की जो है मौत हो गई। सूचना मिलने पर अम्ब पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। पुलिस के अनुसार उक्त स्थल पर एक तेज रफ्तार स्कूटी ने एक अन्य स्कूटी को टक्कर मार दी। टक्कर लगने से स्कूटी चालक वाहन सहित सड़क पर गिर गया। इस सड़क हादसे में गंभीर रूप से जख्मी हुए स्कूटी चालक देवराज उनासठ वर्षीय पुत्र रामकिशन निवासी अम्बेड़ा धीरज को उपचार हेतु क्षेत्रीय अस्पताल ऊना पहुँचाया गया, जहाँ से उसे पीजीआई रेफर किया गया, लेकिन उसने रास्ते में ही दम तोड़ दिया। तो दोस्तों, ये थी आज 14 मई 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।